हे एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे एंड फ्रेंड्स मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ फ्लावर पॉट की DIY आइडिया, जो कि बहुत ही ईजी एंड I hope आप सभी लोगों को पसंद भी आएगी और आप भी इस तरह से फ्लावर पॉट को अपने घर में बना सकते हैं और अपने घर के किसी भी कोने को डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। साथ ही आप मेरे इंस्टा एंड फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए DIY को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स आज की DIY के लिए हम यूज़ करने वाले हैं इस तरह के एम्प्टी कंटेनर जिसे हम अक्सर फेंक देते हैं। सो, यहाँ पे मेरे पास एक एम्प्टी कंटेनर पड़ा हुआ था जिसका इस्तेमाल करके हम बनाने वाले हैं फ्लावर पॉट। आपके घर में भी इस तरह का कुछ ना कुछ तो पड़ा ज़रूर होगा, तो आप उसका इस्तेमाल करके फ्लावर पॉट बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक रेक्टेंगल शेप्स का कंटेनर लिया है और साथ ही इस तरह का एक राउंड जो कि दही का कंटेनर है। सो हम इसी का इस्तेमाल करके फ्लावर पॉट बनाने वाले हैं आज। साथ ही मैं यूज़ करने वाली हूँ ये बिरला वाइट सीमेंट, जो कि आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप में 45 से 50 रुपीज़ में मिल जाएगा और ये वन के जी का पैकेट है और इस पैकेट से आप अराउंड दो से तीन फ्लावर पॉट बना सकते हैं। सो हम इसी वाइट सीमेंट का इस्तेमाल करने वाले हैं और बहुत ही कम सामान से ये फ्लावर पॉट बनने वाला है, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको वाइट सीमेंट को एक एम्प्टी बाउल में निकाल लेना है और उसके अंदर ऐड करना है रिक्वायर्ड वाटर और इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और बिल्कुल भी लम्स नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। उसके बाद में इसे एम्प्टी कंटेनर के अंदर डाल देना है, आप जिस भी कंटेनर का इस्तेमाल करना चाहते हैं उसके अंदर। और उसके बाद में इसके बीचों बीच आपको रखना है दूसरा कंटेनर। आप किसी भी एम्प्टी कंटेनर का इस्तेमाल कर सकते हैं और कोई भी शेप्स का। उसके बाद इसके ऊपर एक पानी से भरा हुआ मग या फिर ग्लास रख सकते हैं और जिससे ये कंटेनर अच्छे से अंदर सेट रहेगा। उसके बाद इसे कम्प्लीटली सूखने देना है डेढ़ से दो दिन तक, कम्प्लीटली 24 टू 30 आवर्स तक। उसे बिल्कुल भी आपको छूना नहीं है। और ये जब सूख जाए डेढ़ से दो दिन के बाद, उसके बाद इसे आराम से आपको निकाल लेना है। बहुत ही आसानी से सब कुछ निकल जाता है, बस आपको इस तरह से घुमाना है और पीछे की तरफ पलटते हुए इसे टैप करना है और ये बस निकल जाएगा। तो इस तरह से आपका फ्लावर पॉट रेडी हो जाएगा। ये हमारा बेस बिल्कुल रेडी हो गया है और अब इसे हम क्लीन करेंगे कोई भी पॉलिश पेपर से। और जहाँ पे भी आपको रफनेस लगे इस पॉलिश पेपर से आप क्लीन कर सकते हैं। ये पॉलिश पेपर भी आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप में बहुत ही ईजीली टेन टू ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो बस इसे आपको इस तरह से क्लीन कर लेना है और उसके बाद हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे कलर। और कलर अप्लाई करने से पहले आपको इस तरह से इसे क्लीन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह से ये दिखेगा।
और अब हम इसके ऊपर पेंट अप्लाई करेंगे और पेंट अप्लाई करने के लिए मैंने एक्रिलिक कलर का इस्तेमाल किया है। आप चाहिए तो इसे कलरफुल भी बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे कम्प्लीटली वाइट रखने वाली हूँ। और फिर इसे भी ड्राई होने देना है आपको और उसके बाद ये आपका फ्लावर पॉट बिल्कुल रेडी हो गया है। इसके ऊपर आप चाहिए तो कोई भी फ्लावर लगा सकते हैं या इस तरह के लीफ भी लगा सकते हैं और जो कि दिखने में बहुत ही प्यारा लगता है। और इसी तरह से आप भी अलग-अलग फ्लावर पॉट को अपने घर में रेडी कर सकते हैं और अपने घर के किसी भी कोने को बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को ये DIY आइडिया पसंद आई होगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप ट्राई करेंगे तो अपना एक्सपीरियंस मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए ताकि मुझे भी पता चले कि आप लोगों ने इसे ट्राई किया है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। तो friends, bye bye and take care और मिलते हैं एक नई वीडियो में।